आज मैं भीम सेना पर मुख नवाब सत्पाल तवर नहीं हूँéta एक सताया हुआ बेटा हुँ सताया हुआ भाई सताया हुआ दामाद हूँ आज मैं आपए लोगों के बीच मैं बेटोंगा जंतरमंतरभे निशातावर एडवोकेट के सहयोग में आऊँगा ऐसे ही सबसे अपील करूँगा कि भाया आप बे आओ इस बेटी की बेटी का साथ दो वहाँ पर मुकेश जाटव और गोरव जाटव को बड़ी बेहरहमी से ऐसा किया कि वो इस दुनिया में हमारे बीश नहीं है ठीक ऐसी ही अलिगड में एक मुस्लिम साथी औरंग जेव गोरव जाटव भी मुकेश जाटव भी और औरंग जेव भी ये सब भीम सेना के मेंबर थे और रिकॉर्ड मेंबर थे सदश्य थे भीम सेना के यह बात किशी को नहीं मालूम है और इसके अलावा आकास जाटाओ वो भी भीम सेना के मेंबर थे फिरोजाबाद में आकास जाटाओ पुलिस हिरासत के दोरान जब वो न्याईक हिरासत में थे उनको जेल में ही पीट पीट कर जेल के अंदर वो आज इस दुनिया में नहीं है मैं बतानी सकता मैं अलिगर जाने की मैंने भरसक पुलिस ने मुझे आगे नहीं बढ़ने दिया बलकि उससे पहले जिलों की पुलिस ने मुझे गेर करके जबरन गिरफतार करने की कोशिस की अब मैं फिरोजाबाद जा रहा था भाई आकास जाटाओ के घर नगला पचिया में तो इन्होंने आगरा में ही मुझे घेर लिया और मुझे मजबूरन वापस लोटना पड़ा बहुत से लोग उन्होंने वहाँ पर मेरा मनुवादी टाइप के जो लोग थी उन्होंने कहा कि डर के भाग गया भाग क्यों रहा है भाग मिलखा भाग इसी तरह के सब्द मुझे से बोले गए और मैं फिर भी ये सोच के वापस लोटाओं कि मेरे बाद मेरे समाज का क्या होगा जूटे मुकद में ये लोग दर्च कर रहे हैं मेरे सोतंतरता के अधिकार का हनन किया जा रहा है जो मोली का अधिकार है समिदान ने दिया है बाबा साब ने दिया है उसका हनन किया जा रहा है मेरा जाने का अधिकार है मैं फिरोजबाद भाई आकास जाटव के परिवार के जो रोता बिलखता परिवार है मैं उनके आसू पोचने के लिए जा रहा था इन्होंने आगरा में मुझे घेर कर मुझे बंदी बनाने की कोशिस की और मैं वहाँ से जब जाकर के लोट के मैं वापस पहुचा हूँ और ये सोच रहा हूँ कि जब शेर अगर चार कदम पीछे बढ़ाता है तो साइदल एक लंबी छालांग लगाता है मैं योगी सरकार के खिलाफ पूरे देशवर का आवान करता हूँ कि योगी आधितियनाथ सरकार गलत कर रही है जूटे मुगद में दर्ज कर ये मुझे अपनी चिंता नहीं अपनी फिकर नहीं है मैं लोगों के दिलों में अपने जिन्दा रऊंगा अगर मुझे कुछ हो भ में गया वहाँ पर इन्होंने जबरन मुझे घेरा पकड़ लिया भीमसैनिक मुझे छुड़ा ले गए अब उसके बाद इन्होंने कहीं जाकर मेरे खिलाब मुकदमा दर जी नो नहीं किया मैं रामपूर में के गया रामपूर में एसुजी एस्टिफ लगा कि मुझे किया गया मुझे और मेरे लोगों को मैं चांदपूर गया वहाँ बाबा साब की परतिमा को जबरन हटा दिया गया तो वहाँ पर मतलब ये लोग मुझे नहीं रोक पारे इन्होंने मेरे पिछे गुंडे लगा दिये इन्होंने मेरे पिछे ताना शाह पुलिस लगा दी इ जब इनका बस नहीं चला तो इन्होंने मेरे परिवार को निशाना बनाना शुरू कर दिया। बुजुर्ग बेकसूर पिताजी को और एक अन्य दलित युवक सचिन राज को इन्होंने बिजन्दोर की जेल में डाल दिया है। 25,000 रुपे लाओ मैं अभी जमानत दूँगी। एक तो आप मानने सुप्रीम कोट के आदेश की अभेलना कर रहे हैं अवमानना कर रहे हैं। उनको जेल में जबरन रखा हुआ है। तो सुगर के मरीज हैं, वो हाट पेशेंट है, दो बार उनको हाट एटेक आ चुका है। उनके किडनी का ओपरेशन 30, या आने वाली 30 जून को डॉक्टर ने लिखावा किडनी का ओपरेशन और जो जूटा मुकदमा दर्च करके उनको जेल में डाला गया। उस दोरान वो हस्पताल में भरती थे। सारनपुर के देवबंद में हमारे पास पेपर है, हमारे पास रिकॉर्ड है, उस्पिटल का रिकॉर्ड है। जब सारनपुर के उस्पिटल में वो भरती थे और पुलिस कहती है आठ तारिक को घटना की है, तो आप एक बात बताईए, आप आठ तारिक को जब वो में थे ही नहीं तो घटना कैसे हो गई बाबा साब की परतिमा को जवरन हटाया गया मैं उनका दामाद हूँ इसलिए मेरे ससूर जी को इन्हों ने पकड़ के जेल में डाल दिया उत्तर परदेश की पुलिस योगी आदित्यनाच जी के कहने पर मेरे ससूर जी को मरवा देना मुझे गिरफतार करके जेल में डलवा कर मुझे मरवा देना चाहते हैं गुंडों के हातों से मरवा देना चाहते हैं हम बेहद इनसे परेशान हो चुके हैं लेकिन हारे फिर भी नहीं है यह एक बात मुझे समझाने की कोशिज़ा आप कीजिए चाहे क्या नाम था उसका गाइका का अकास जाट नहीं हो गाइका का नाम क्या था सपना चोदरी का मामला हो भी मार्मी पिर्मुख शेंदर सेंगर रावान ने घर से फड़ा रिते चाहे वह मामला हो आपने यहां ज आपके कारेले पर एटेक कर देते हैं गोलिया चलाती है आपके उपर अब तो आपके ससुर साब को भी उठा के लेगे जब बाबा साब अंबेड करके चार बच्चे इस समाज पर मिशन पर कुरबान हो गए तो मैंने भी यह सोच लिया है कि जो समाज के बच्चे हैं ना व मुझे कोई गुरेज ने होगा क्योंकि मुझे मेरी मा ने सईद होने के लिए जनम दिया है या इस समाज को हुकमरन बनाने के लिए जनम यह वही समाज है डॉक्टर मबेटकर को जिताया नहीं समाज ने दिल्ली के अंदर से वह सभा करने आए तो उनके उपर पत्राव किय समाजन नहीं करता आएसा समाज में कुछ लोगों को अदिया जाता है ड़् समाज पर गुशा यहां यह योग लोगी हटाओ यूपी बचाओ उसके लिए तो फिर राजनीतिक आपको चर्चा करनी पड़ेंगी राजनीति बाद की बात है पहले मैं अपने मेरी पतनी बिना राजनीतिक संदक चंके आप जिन्दा नहीं रह सकते इस देश के अंदर सर मैंने मेरा उनसे कोई संबन नहीं है मैं उनके घर भी आता नहीं जाता नहीं मेरा कोई संपर्क नहीं रहता मेरे परिवार से खुद से मेरे ममी पापा बाई बेनों से मेरा संपर्क नहीं रहता मेरे मा ने मेरे पिता जी ने अख़बार में विग्यापन निकल वाके मुझे समाज को सोब रखा है कि जाओ समाज के लिए काम करो तुम्हें तो हमने खुला छोड़ दिया है मेरी मा से कभी पूछना मेरे घर आके बहुत से लोग आये थे अभी आप भी जाके पूछना एक बात मेरे मम्मी जी यही कहेंगी मैं ने खुला छोड़ रखा समाज के लिए करो जाओ यही है कि मेरा संपर्ग नहीं है मैं अभी पीडित हूँ मैं बड़ा परिशान हूँ अपने ओपर की लगे वे केसों से परिशान नहीं हूँ मेरी पतनी निशातावर एड़वूकेट के पिताजी को जो जेल में डालावा इंसान कितनी ही मुश्किलों से जूच जाएगा अमित साह मुझसे टकरा रहा है मुझसे पुलिस टकरा रही है मेरे ओपर 69 मुकदमे दर्ज हो गए मैं टकरा रहा हूँ मैं जेलों में जा रहा हूँ बार बार जेल जाता हूँ आता हूँ मैं तब नहीं टूटा यार मेरे परिवार से मुझे तोड़ दिया गया मेरे परिवार को निशाना बनाया जा रहा है मेरे परिवार को नहीं है, जो मेरी पतनी है, मेरी पतनी के पिता जी को निशाना बना लिया, इससे बड़ी बुझदिली क्या होगी, अरे लड़ना है तो योगी जी, इतना इदम तुम कहते हो तुमारे अंदर है, तुमामने सामने लड़ो ना, और जो ये तुमने नारंगी धोती पैन के खाकी कपड़े वालों को ताना शा वहसी और दरिंदा बना दिया है भाई खुली छूट नहीं कहेंगे इसको दरिंदिगी कहते हैं हम दरिंदिगी है ये तुमने ऐसा बना लिया है आमने सामने क्यों ही टकराते मैं बैठा दिल्ली गुरगाओं में मेरे को रात को पकड़ने के लिए पुलिस आ गई मैं रात को भटकता भिर राता गाड़ी के अंदर मैं अलीगर जाता हूं पुलिस मुझे रोकती है फिरोजाबाद जाता हूं उससे डर क्यों एक सच्चा अदमी लगेगा लड़ेगा तो उसके पीछे सब लगए यह बड़ी सोचने वाली वाथ है भाई सत्पाल तवर के पीछे सब लग गए जब यह सत्पाल तवर या तो सही죠 जाएगा यह सत्पाल तवर और अपने समाज को वहां ले जाएगा जहां बाबा साब चाते थे तीन तारी को क्या करने वाले हो एक कोल आपने कर दिया प्रोटर्श की सर मेरा इसमें भीम सेना या अन्य संगठन तीन जुलाई को हम तो इनके सायोग में खड़े हो जाएंगे मेरी पतनी है निशातावर एडवोकेट वो इस आंदुलन को कर रही है और अपने पिताजी सीवचरन सिंग मुंसी जी और एक अन्य युवक दलित युवक सचिन राज और वहां पर जो सो से ज़ादा लोगों पर फरजी मुकदमे दर्ज की हैं जो कि चांदपूर के रहने वाले हैं उनको लेके भाई फिरोजाबाद के रहने वाले आकास जाटाव को लेके अलिगड के भाई मुकेश जाटव गोरव जाटव के मामले को लेकर और अलिगड के भाई औरंगजेब के मामले को लेकर के और तमाम चों उत्तर परदेश में इस पुलिस ने एक चक्की चला रखी है उसको दलिटों को जो पीस रहा है बैठ के एक बाबा मुख्य मंतरी जो यू चक्की का हत्ता होता है चक्की का पार्ट होता है उसमें डाल रहा है जो गेहूं डालते हैं उसमें दलिटों को डाल रह एक बाबा नरंगी कपड़े वाला और यूँ पगड़े के उसको यूँ पीस रहा है यूँ पीस रहा है अब वो योगी भगाओ यूपी बचाओ निशातवर एडवोकेट आ रही है उनके रिहाई के लिए जंतरमंतर पे भाई मेरे सब देशवासे निवेदन है कि आप एक म निवेदन करेंगे चैताब निवेदन करेंगे मैं कोई निवेदन नी करूगा, सरकार निवेदन नी माननी, बाबा साम ने कहा था न्याय मांगने से नहीं मिलता, अधिकार मांगने से नहीं मिलते, उनको छीन लो, अब ये छीन ले के लिए 3 जुलाई को नीशात अवर एडवोकेट या जंतरमंतर पे आएगी, हम तो उनके सहयोग में, जितना सहयोग हम से बन पड़ेगा, आज मैं भीम सेना प्रमुख नवाब सत्पालत अवर नहीं हूँ, मैं एक सताया हुआ बेटा हूँ, सताया हुआ बेटा, सताया हुआ पती, सताया हुआ भाई, सताया हुआ दामाद हूँ आज मैं, आज मैं आके लोगों के बीच मैं बैठूँगा जंतर मंतर पे निशातावर एडवोकेट के सायोग में आऊँगा ऐसे ही सब से अपील करूँगा कि भाई आप बे आओ इस बेटी की बेटी का साथ दो आके अपील की है तीन जुलाई के लिए तीन जुलाई सुबह ग्यारा बजे जंतर मंतर देखते हैं आप कितने लोग जो समाज की रीड की हड़ी है वो इस आंदोलन में बढ़ चल कर अपना सहभाई की ताश में दर्ज कराएंगे तो मिलते हैं तीन तरिकों जुलाई में सुबह 10 बजे जैसे के सत्पालतवर ने भी आवान किया है कि सभी सामाजी संगटन इसमें अपने बैनर पोस्टर के साथ पहुंच है धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद